C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय पाँच, प्रारंभिक आकारों को समझना। पृष्ठ एक सौ नौ। पाँच दशमलव छह, लंब रेखाएँ। यदि दो रेखाएँ परस्पर प्रतिच्छेद करें और उनके बीच का कोण एक Samkon हो तो वे रेखाएँ एक दूसरे पर लंब यानी परपेंडिकुलर रेखाएँ कहलाती हैं। यदि एक रेखा AB रेखा CD पर लंब है तो इसे AB लंब का चिन्ह CD लिखते हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। यदि AB लंब CD है तो हमें क्या यह भी कहना चाहिए कि CD लंब AB है? हमारे आसपास लंब रेखाएँ। आप अपने आसपास की वस्तुओं में से लंब रेखाओं या रेखाखंडों के अनेक उदाहरण दे सकते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला का अक्षर टी इनमें से एक है। क्या कोई और अक्षर भी है जो लंबों का उदाहरण है? पृष्ठ 110। एक पोस्ट कार्ड को लीजिए। क्या इसके किनारे परस्पर लंब हैं? मान लीजिए एम एन बिंदु एम से होकर जाने वाली रेखाखंड AB पर कोई रेखा लंब है। क्या रेखा एम एन रेखाखंड AB को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? क्या एम एन रेखाखंड AB पर लंब है? इस प्रकार एम एन रेखाखंड AB को समद्विभाजित करती है, अर्थात दो बराबर भागों में विभाजित करती है और उस पर लंब भी है। इसलिए हम कहते हैं कि रेखा एम एन रेखाखंड AB का लंब समद्विभाजक अर्थात परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। इसकी रचना करना आप बाद में सीखेंगे। प्रश्नावली पाँच दशमलव पाँच। एक, निम्नलिखित में से कौन लंब रेखाओं के उदाहरण हैं? ए, मेज के ऊपरी सिरे की आसन्न भुजाएँ। बी, रेल पथ की पटरियाँ। सी, अक्षर एल बनाने वाले रेखाखंड। डी, अक्षर वी बनाने वाले रेखाखंड। दो, मान लीजिए रेखाखंड पी क्यू रेखाखंड एक्स वाई पर लंब है। मान लीजिए ये परस्पर बिंदु ए पर प्रतिच्छेद करते हैं। कोण पी ए वाई की माप क्या है? तीन, आपके ज्यामिति बक्स में दो सेट स्क्वायर हैं। इनके कोनों पर बने कोणों के माप क्या हैं? क्या इनमें कोई ऐसी माप है जो दोनों में उभयनिष्ठ है? चार, इस आकृति को ध्यान से देखिए। रेखा एल रेखा एम पर लंब है।
ए, क्या सीई बराबर ईजी है? बी, क्या रेखा पीई रेखाखंड सीजी को समद्विभाजित करती है? सी, कोई दो रेखाखंडों के नाम लिखिए जिनके लिए पीई लंब समद्विभाजक है। डी, क्या निम्नलिखित सत्य हैं? एक, ए सी एफ जी से बड़ा है। दो, सी डी जी एच के बराबर है। तीन, बी सी ई एच से छोटा है। पृष्ठ 111। पाँच दशमलव सात। त्रिभुजों का वर्गीकरण। क्या आपको सबसे कम भुजाओं वाले Bahubhuj के बारे में याद है? यह एक त्रिभुज यानी ट्रायंगल है। आइए विभिन्न प्रकार के जो त्रिभुज हो सकते हैं उन्हें देखें। इन्हें कीजिए। आइए नीचे दिए हुए त्रिभुजों के कोणों और भुजाओं को क्रमशः Chanda और रूलर से मापें। दी हुई सारणी में इनकी मापों को भरिए। यहाँ आठ अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं, A B C D E F G H. उसके बाद एक सारणी है। पहला स्तंभ है त्रिभुज के कोणों की माप। दूसरा स्तंभ है आप कोणों के बारे में क्या कह सकते हैं। तीसरा स्तंभ है त्रिभुज की भुजाओं की माप। ए 60 डिग्री, 60 डिग्री, 60 डिग्री। सभी कोण बराबर हैं। डैश। इसके बाद B C D E F G H के लिए आप त्रिभुज के कोणों की माप स्वयं भरिए। दूसरे स्तंभ में सभी के लिए दिया गया है डैश कोण डैश। आपको कोणों के बारे में बताना है और तीसरे स्तंभ में सभी उत्तर देने हैं। पृष्ठ 112। उपरोक्त कोण, त्रिभुज और उनकी भुजाओं की मापों को ध्यानपूर्वक देखिए। क्या इनके बारे में कोई बात कही जा सकती है? आप क्या प्राप्त करते हैं? त्रिभुज जिनके सभी कोण बराबर हैं। यदि किसी त्रिभुज के सभी कोण बराबर हैं तो इसकी भुजाएँ भी डैश हैं। त्रिभुज जिनमें सभी भुजाएँ बराबर हैं। यदि एक त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर हैं तो उसके कोण भी डैश हैं। त्रिभुज जिनमें दो कोण बराबर हैं और दो भुजाएँ बराबर हैं। यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर हैं तो उसके डैश कोण बराबर होते हैं। त्रिभुज जिनमें कोई भी दो भुजाएँ बराबर नहीं हैं। यदि किसी त्रिभुज के कोई भी दो कोण बराबर नहीं हैं तो उसकी कोई भी दो भुजाएँ बराबर नहीं होती हैं। यदि किसी त्रिभुज की तीनों भुजाएँ बराबर नहीं हैं तो उसके तीनों कोण भी डैश नहीं हैं।
कुछ और त्रिभुज लीजिए और उपरोक्त कथनों की जांच कीजिए। इसके लिए हमें त्रिभुजों के कोण और उनकी भुजाओं को पुनः मापना पड़ेगा। त्रिभुजों को विभिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है और उन्हें विशेष नाम दिए गए हैं। आइए देखें कि ये क्या हैं। यहाँ छह अलग-अलग त्रिभुज दिए गए हैं A B C D E F. भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का नामकरण। एक त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर नहीं हों, विषम बाहु त्रिभुज यानी स्केलन ट्रायंगल कहलाता है। आकृति सी और ई देखिए। एक त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर हों, एक समद्विबाहु त्रिभुज यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल कहलाता है। आकृतियां बी और एफ देखिए। त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हों, समबाहु त्रिभुज यानी इक्विलैटरल ट्रायंगल कहलाता है। आकृतियां ए और डी देखिए। इन परिभाषाओं का प्रयोग करके उन सभी त्रिभुजों का वर्गीकरण कीजिए जिनकी भुजाएं आप पहले माप चुके हैं। पृष्ठ 113। कोणों के आधार पर त्रिभुजों का नामकरण। यदि त्रिभुज का प्रत्येक कोण 90 डिग्री से कम हो तो वह एक न्यून कोण त्रिभुज यानी अक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल कहलाता है। यदि इसका कोई कोण Samkon हो तो वह त्रिभुज एक Samkon त्रिभुज यानी राइट एंगल्ड ट्रायंगल कहलाता है। यदि इसका कोई कोण 90 डिग्री से अधिक हो तो वह त्रिभुज एक अधिक कोण त्रिभुज यानी ऑब्ट्यूस एंगल्ड ट्रायंगल कहलाता है। यहाँ नीचे न्यून कोण त्रिभुज, Samkon त्रिभुज और अधिक कोण त्रिभुज की आकृतियां दी गई हैं। उपरोक्त परिभाषाओं के अनुसार उन त्रिभुजों का वर्गीकरण कीजिए जिनके कोण आप पहले माप चुके हैं। इनमें से कितने Samkon त्रिभुज थे? इन्हें कीजिए। निम्न के रफ चित्र खींचने का प्रयत्न कीजिए। ए, एक विषम बाहु न्यून कोण त्रिभुज। बी, एक अधिक कोण समद्विबाहु त्रिभुज। सी, एक Samkon समद्विबाहु त्रिभुज। डी, एक विषम बाहु Samkon त्रिभुज। क्या आप सोचते हैं कि निम्न आकृति खींचना संभव है? ई, एक अधिक कोण समबाहु त्रिभुज। एफ, एक Samkon समबाहु त्रिभुज। जी, एक त्रिभुज जिसमें दो Samkon हों। सोचिए, चर्चा कीजिए और फिर अपने निष्कर्षों को लिखिए।
प्रश्नावली पाँच दशमलव छह। एक, निम्नलिखित त्रिभुजों के प्रकार लिखिए। ए, त्रिभुज जिसकी भुजाएँ सात सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर हैं। बी, त्रिभुज ए बी सी जिसमें ए बी बराबर आठ दशमलव सात सेंटीमीटर, ए सी बराबर सात सेंटीमीटर और बी सी बराबर छह सेंटीमीटर है। सी, त्रिभुज पी क्यू आर जिसमें पी क्यू बराबर क्यू आर बराबर आर पी बराबर पाँच सेंटीमीटर है। डी, त्रिभुज डी ई एफ जिसमें एम कोण डी बराबर नब्बे डिग्री है। ई, त्रिभुज एक्स वाई जेड जिसमें एम कोण वाई बराबर नब्बे डिग्री और एक्स वाई बराबर वाई जेड है। एफ, त्रिभुज एल एम एन जिसमें एम कोण एल बराबर तीस डिग्री, एम कोण एम बराबर सत्तर डिग्री और एम कोण एन बराबर अस्सी डिग्री है। पृष्ठ एक सौ चौदह। दो, निम्न का सुमेलन कीजिए। त्रिभुज के माप। एक, समान लंबाई की तीन भुजाएँ। दो, समान लंबाई की दो भुजाएँ। तीन, अलग-अलग लंबाइयों की सभी भुजाएँ। चार, तीन न्यून कोण। पाँच, एक Samkon. छह, एक Adhik kon. सात, दो बराबर लंबाइयों की भुजाओं के साथ एक Samkon. त्रिभुज का प्रकार। ए, विषमबाहु Samkon त्रिभुज। बी, समद्विबाहु Samkon त्रिभुज। सी, Adhik kon त्रिभुज। डी, Samkon त्रिभुज। ई, समबाहु त्रिभुज। एफ, न्यून कोण त्रिभुज। जी, समद्विबाहु त्रिभुज। तीन, निम्नलिखित त्रिभुजों में से प्रत्येक का दो प्रकार से नामकरण कीजिए। आप कोण का प्रकार केवल देखकर ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ ए से एफ तक छह अलग-अलग त्रिभुज दिए गए हैं। चार, माचिस की तीलियों की सहायता से त्रिभुज बनाने का प्रयत्न कीजिए। इनमें से कुछ आकृति में दिखाए गए हैं। क्या आप निम्न से त्रिभुज बना सकते हैं? ए, तीन माचिस की तीलियाँ। बी, चार माचिस की तीलियाँ। सी, पाँच माचिस की तीलियाँ। डी, छह माचिस की तीलियाँ। ध्यान रखिए कि आपको प्रत्येक स्थिति में सभी उपलब्ध माचिस की तीलियों का उपयोग करना है। प्रत्येक स्थिति में त्रिभुज के प्रकार का नाम बताइए। यदि आप त्रिभुज नहीं बना पाते हैं तो उसके कारण के बारे में सोचिए। पृष्ठ 115 है। पाँच दशमलव आठ, Chaturbhuj. आपको याद होगा कि चार भुजाओं का Bahubhuj एक Chaturbhuj यानी क्वाड्रिलेटरल कहलाता है।
इन्हें कीजिए। एक, दो डंडी लीजिए और उन्हें इस प्रकार रखिए कि उनका एक एक सिरा एक सिरे पर मिले। अब डंडियों के एक अन्य युग्म को इस प्रकार रखिए कि उनके सिरे डंडियों के पहले युग्म के स्वतंत्र सिरों से जुड़ जाएँ। इस प्रकार हमें क्या आकृति प्राप्त होती है? यह एक Chaturbhuj है जो आप सामने देख रहे हैं। इस Chaturbhuj की भुजाएँ रेखाखंड A B, B C, dash dash हैं। इस Chaturbhuj के चार कोण हैं। ये कोण बी ए डी, कोण ए डी सी, कोण डी सी बी और डैश हैं। रेखाखंड ए सी इसका एक विकर्ण है। अन्य विकर्ण कौन सा है? सभी भुजाओं और विकर्णों की लंबाइयाँ मापिए। सभी कोणों को भी मापिए। दो, जैसा आपने ऊपर क्रियाकलाप किया है, चार डंडियाँ लेकर देखिए कि क्या आप इनसे ऐसा Chaturbhuj बना सकते हैं जिसमें ए चारों कोण Nyun kon हैं, बी एक कोण अधिक कोण है, सी एक कोण Samkon है, डी दो कोण अधिक कोण हैं, ई दो कोण Samkon हैं, एफ विकर्ण परस्पर Samkon पर हैं। आयत। इन्हें कीजिए। आपके ज्यामिति बक्स में दो सेट स्क्वायर हैं। एक 30 degree 60 degree 90 degree set square है और दूसरा 45 degree 45 degree 90 degree set square. आप और आपका मित्र मिलकर इस क्रिया को कर सकते हैं। ए, आप दोनों के पास एक एक 30 degree 60 degree 90 degree set square है। इनको आकृति में दर्शाए अनुसार रखिए। क्या आप इस प्रकार बने Chaturbhuj का नाम बता सकते हैं? इसके प्रत्येक कोण का माप क्या है? यह Chaturbhuj एक आयत यानी रेक्टेंगल है। पृष्ठ 116। आयत का एक और गुण जो आप स्पष्ट रूप से यहाँ देख सकते हैं कि इसकी सम्मुख भुजाएँ बराबर होती हैं। आप अन्य कौन से गुण ज्ञात कर सकते हैं? बी, यदि अन्य सेट स्क्वायर 45 डिग्री 45 डिग्री 90 डिग्री के युग्म का प्रयोग करें तो आपको एक अन्य Chaturbhuj प्राप्त होगा। यह एक वर्ग यानी स्क्वायर है। क्या आप देख सकते हैं कि सभी भुजाओं की लंबाइयाँ बराबर हैं? आप इसके कोणों और विकर्णों के बारे में क्या कह सकते हैं? वर्ग के कुछ अन्य गुण ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए।
सी, यदि आप 30 डिग्री 60 डिग्री 90 डिग्री सेट स्क्वायरों को आकृति में दर्शाए अनुसार एक अन्य स्थिति में रखें तो आपको एक समांतर चतुर्भुज यानी पैरेललोग्राम प्राप्त होता है। क्या आप देख रहे हैं कि इसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर हैं? क्या इसकी सम्मुख भुजाएँ बराबर हैं? क्या इसके विकर्ण बराबर हैं? डी, यदि आप चार 30 डिग्री 60 डिग्री 90 डिग्री सेट स्क्वायरों का प्रयोग करें तो आपको एक समचतुर्भुज यानी रोम्बस प्राप्त होता है। पृष्ठ 117 है। ई, यदि आप आकृति में दर्शाए अनुसार कई सेट स्क्वायरों का प्रयोग करें तो हमें एक ऐसा चतुर्भुज प्राप्त होगा जिसकी दो सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर है। यह एक समलंब यानी ट्रपीजियम है। यहाँ आपकी खोजों के सारांश की एक रूपरेखा दी जा रही है, इसे पूरा कीजिए। यहाँ एक सारणी दी गई है। पहला स्तंभ है चतुर्भुज, जिसमें हमारे पास समांतर चतुर्भुज, आयत, वर्ग, समचतुर्भुज और समलंब हैं। दूसरा स्तंभ है सम्मुख भुजाएँ, समांतर, बराबर। तीसरा स्तंभ है सभी भुजाएँ बराबर। चौथा स्तंभ सम्मुख कोण बराबर। पांचवां स्तंभ विकर्ण बराबर, परस्पर लंब। समांतर चतुर्भुज, सम्मुख भुजाएँ समांतर, हाँ, बराबर, हाँ, सभी भुजाएँ बराबर, नहीं, सम्मुख कोण बराबर, हाँ, विकर्ण बराबर, नहीं, विकर्ण परस्पर लंब, नहीं। आयत, वर्ग, समचतुर्भुज और समलंब के लिए कुछ जवाब सारणी में दिए गए हैं, शेष आप स्वयं ढूंढकर लिखें। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.